हेलो दोस्तों, आप लोगों को यह पता होगा कि हर प्रजाति अपना वंश आगे बढ़ाना चाहती है, चाहे वो इंसान हो या जानवर। आप लोगों को यह पता होगा कि इंसान बच्चे पैदा करने के लिए संबंध कैसे बनाते हैं, परंतु अगर हम आपसे यह सवाल पूछें कि सांप कैसे संबंध बनाते हैं तो आपको शायद ही इसके बारे में पता होगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल विस्तार से लाइव समझाएंगे कि सांप के प्राइवेट पार्ट कैसे होते हैं और सांप संबंध कैसे बनाते हैं। लेकिन उससे पहले आपको ये जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसको दबाकर इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। आप लोगों ने दो सांपों को कई बार एक दूसरे के साथ जुड़े हुए और उलझे हुए या लिपटे हुए तो जरूर देखा होगा, जिनको देखकर या तो ये लगता है कि ये दोनों सांप आपस में लड़ रहे हैं या ये लगता है कि ये सांप खेल रहे हैं। तो दोस्तों, जब दो सांप आपस में लिपटे हुए हों तो समझ जाना कि वो शारीरिक संबंध बना रहे हैं। उस वक्त उनको छेड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से उन दोनों को बहुत गुस्सा आ सकता है। सांप जब आपस में शारीरिक संबंध बनाते हैं तो वो एक दूसरे से जुड़ जाते हैं या लिपट जाते हैं। जब एक नागिन का संबंध बनाने का समय आता है तो वो एक केमिकल छोड़ती है जिसको सूंघकर आसपास के नर सांप को पता चल जाता है कि कोई नागिन उसके साथ संबंध बनाना चाहती है। तो वो नर सांप उस केमिकल की गंध सूंघकर उस नागिन के पास पहुंच जाता है जिसके साथ उसको संबंध बनाना है। चलिए अब आपको एक नागिन और सांप की पहचान कराना सिखाते हैं और उनके प्राइवेट पार्ट के बारे में भी विस्तार से बताते हैं जिनसे वो संबंध बनाते हैं। जब आप लोग सांपों को उल्टा करके देखोगे तो उनके शरीर के निचले हिस्से पर स्केल या डब्बे जैसी आकृति बनी होती है। सांप के शरीर के निचले हिस्से पर पूरी जगह ये स्केल बने होते हैं, बस एक छोटी सी जगह होती है जहां पर ये स्केल नहीं बने होते और उसी साफ जगह पर सांप का प्राइवेट पार्ट होता है। अब आपको ये बताते हैं कि वो एक नागिन का प्राइवेट पार्ट है या नर सांप का। अगर आप उस साफ जगह से लेकर सांप की पूंछ की चोटी तक वो डब्बे या स्केल गिनते हैं और वो स्केल गिनती में 35 पाए जाते हैं तो वो एक नागिन है। और नागिन की पूंछ की आकृति भी नर सांप से अलग होती है और नागिन की पूंछ सांप से छोटी होती है। वहीं अगर नर सांप के प्राइवेट पार्ट से पूंछ की चोटी तक स्केल गिने जाएं तो वो गिनती में 40 पाए जाएंगे और नर सांप की पूंछ लंबी और पतली भी होती है। जब एक नागिन और सांप आपस में संबंध बनाते हैं तो वो एक दूसरे से उलझ जाते हैं और काफी पलटी मारते हैं और एक दूसरे से लिपट जाते हैं। जब वो एक दूसरे से काफी अच्छी तरह से लिपट जाते हैं तो नर सांप नागिन के प्राइवेट पार्ट को ढूंढ लेता है।
वैसे तो दोनों के प्राइवेट पार्ट ही पूंछ के पास शरीर के निचले हिस्से पर होते हैं, तो लिपटने के बाद सांप आसानी से एक दूसरे के प्राइवेट पार्ट ढूंढ लेते हैं और अच्छे से संबंध बना पाते हैं। कई बार नर सांप अपने से बड़े आकार की नागिन से ही संबंध बनाना चाहता है, क्योंकि जितनी बड़ी आकार की नागिन होगी वो उतने ही अंडे देगी। तो दोस्तों, इस तरह से अपना वंश आगे बढ़ाने के लिए सांप एक दूसरे से लिपटकर संबंध बनाते हैं और बच्चे पैदा कर पाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।